देखिए सुनो, ये NCERT का न्यूमेरिकल है और कल आपको बताए भी थे कि आप लोगों को दो तीन दिन तक न्यूमेरिकल बताएंगे। एक मिनट देखिएगा ध्यान से, सवाल फटाफट समझना है। पेज नंबर 41 है, सवाल 1.1 है। सवाल में कहता है वायु में एक दूसरे से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे दो छोटे आवेशित गोलों पर क्रमशः दो गुना दस पर माइनस सात कूलम तथा तीन गुना दस पर माइनस सात कूलम चार्ज है, तो उनके बीच कितना बल है। दो चार्ज दिया हुआ है, इसके बीच का डिस्टेंस दिया हुआ है, कहता है कि फोर्स का मान कितना होगा। एक मिनट यहाँ ध्यान से खाली देखना है, एक मिनट देखिएगा खाली ध्यान से। फोर्स का मान निकालने के लिए बोल रहा है, ठीक है, यहाँ समझिएगा। सवाल में कहता है कि दूरी दिया हुआ है 30 सेंटीमीटर, ठीक है ना, दो चार्ज दिया है, Q1 का दिया है, Q2 का मान दिया है। एक मिनट देखिए ध्यान से, Q1 कितना दिया है देखो ध्यान से, Q1 दिया है दो गुना दस पर माइनस सात कूलम और Q2 दिया है तीन गुना दस पर माइनस सात कूलम, सही है ना। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, एक मिनट इसको समझना है। Q1 का मान दिया है दो गुना दस पर माइनस सात कूलम और Q2 का मान दिया है तीन गुना दस पर माइनस सात कूलम, सही है। कहता है कि इसके बीच कितना बल लग रहा है, बल निकालना है। एक मिनट यहाँ ध्यान से देखिएगा, सिर्फ एक मिनट समझिएगा बेटा, ये सब एसआई मात्रक में है, सवाल समझो, ये सीजीएस में दिया है। जब तक आप इसको एसआई यूनिट में कन्वर्ट नहीं कीजिएगा कभी जिंदगी में गुना भाग कीजिएगा, कोई अगर द्वितीय सात भी लिख दिया तो सही है, लेकिन सात भी एक संख्या होता है, ये हम बोल रहे हैं कि द्वितीय अगर सात भी लिख दिया, ए बाबू कहाँ पर मारे तुमको शर्म लगेगा। देखो ध्यान से, ऐसा जगह मारेंगे जो आपको लाज लगेगा, बता दो जगह का नाम को बता दीजिएगा, ठीक है। विभास कुमार, कहलगांव टोला, रिकॉर्डिंग में घर में सुन लीजिएगा आप, ठीक है। हाँ, आप फनी मोमेंट निकाल के फिर हमको व्हाट्सअप कर दीजिएगा, ठीक है। सुनो ध्यान से, आप यहाँ समझिएगा, ये एसआई मात्रक में है, ये एसआई मात्रक में है, ये सीजीएस में है।
तो सबसे पहला नंबर क्या करना है, इसको कन्वर्ट करना है सीजीएस में। आपको याद कीजिए, हम कभी बताए होंगे, कभी तो बतेबे क्यों होंगे, चूंकि 100 सेंटीमीटर बराबर होता है 1 मीटर, इसलिए 1 सेंटीमीटर बराबर हो गया एक बटे एक सौ मीटर, इसलिए 1 सेंटीमीटर बराबर हम लिख सकते हैं एक बटे एक सौ का दस पे पावर दो मीटर, या और करके लिख सकते हैं 1 सेंटीमीटर बराबर दस पर माइनस दो मीटर। कोई दिक्कत किसी को? ये याद रखिएगा, ये जब भी सेंटीमीटर दिया हुआ रहेगा डायरेक्ट हम इसको इसमें लिख सकते हैं मीटर में, ठीक है ना। ये कितना हो जाएगा, ये तीस गुना दस पे पावर माइनस दो क्या रे मीटर। कोई दिक्कत यहाँ तक? अब देखिए ध्यान से, आप समझिएगा, फॉर्मूला होता है एज वी नो दैट, जैसा हम लोग जानते हैं कि, एज वी नो दैट, जैसा हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं बोलिए तो, एफ बराबर one by four pi epsilon naught Q one Q two बटे क्या आर स्क्वायर, सही है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, सबका मान रख दीजिए, एफ बराबर इसका मान हम बार बार बोल रहे हैं, आपको याद रखना है, कितना मान होता है nine into ten to the power nine, सही है। क्यू वन का मान बोलिए two into ten to the power minus seven, Q two का मान बोलिए three into minus seven, R का मान कितना निकाला बेटा thirteen ten to minus two metre का स्क्वायर, सही है ना। अब यहाँ एक मिनट देखिएगा ध्यान से, हम हर समय जब भी न्यूमेरिकल बताते होंगे तो एक चीज सावधानी आपको बताते होंगे कि बेटा पावर वाले को अलग है, बिना पावर वाले को अलग कर दो, अन्यथा आपकी गलती बढ़ने की संभावनाएं सौ प्रतिशत बढ़ जाएगी। तो क्या कीजिए, एफ बराबर पावर वाले को अलग कर दो, अब बिना पावर का तो नौ गुना दो गुना तीन, सही है। और गुना इधर क्या हो जाएगा दस पर नौ गुना दस पर माइनस सात और गुना दस पर माइनस सात, ठीक है। अब बटे की करे तीन त्या कितना होते नौ सौ और गुना दस पर कितना माइनस चार, सही छो, यहाँ तक क्लियर है ना। अब इसको क्या कीजिए, इसको कटा दीजिए, एक सौ हो गया तो एफ बराबर कितना हो गया ऊपर में तीन दूनी छः और गुना नौ सात सात चौदह नौ कितना हो जाएगा रे माइनस पाँच, सही है। अब बटे दस पे पावर दो और गुना दस पे पावर माइनस चार, सही है। तो एफ बराबर कितना हो जाएगा छः गुना दस पे पावर माइनस पाँच, अब बटे कितना हो जाएगा नीचे दस पर माइनस दो, तो एफ बराबर कितना हो गया छः गुना दस पर माइनस पाँच और गुना दस पर क्या रे प्लस दो, नीचे से ऊपर करेंगे प्लस दो हो जाएगा, ठीक है। तो एफ बराबर कितना हो जाएगा छः गुना दस पे पावर माइनस तीन क्या रे न्यूटन आंसर। कोई दिक्कत किसी को? एगो हो गया। चलिए बाद में उतारिएगा। अगला सवाल देखिए, उतारने में समय बीत जाएगा फिर। देखिए अगला सवाल, 0.4 माइक्रोकुलम चार्ज के किसी छोटे गोले पर किसी अन्य छोटे आवेशित गोले के कारण वायु में 0.2 न्यूटन बल लगता है। यहाँ देखिए ध्यान समझिए, यदि दूसरे गोले पर 0.8 माइक्रोकुलम चार्ज हो तो दोनों गोलों के बीच की दूरी कितनी है, ए नंबर। अब बी नंबर कहता है दूसरे गोले पर पहले गोले के कारण कितना बल लगता है। दो सवाल बेटा इसमें कह रहा है, बस में आ गया, दो सवाल है। सबसे पहले देखिए दो चार्ज दिया है, पहला का मान कितना दिया है 0.4 माइक्रोकुलम और दूसरा का मान कितना दिया है 0.8 माइक्रोकुलम, उसके बीच कितना बल लग रहा है 0.2 न्यूटन। तो आर निकालना है, एक मिनट देखिएगा ध्यान से, देखिए ध्यान से समझिएगा, ये आराम से बन जाएगा, कोई माथा पेची नहीं है। चलिए 1.2 नंबर बेटा देखिए ध्यान से, माथा पेची कहाँ से लगना शुरू होगा, 1.3 भी ठीक ही होगा। उसके बाद दो तीन चार को जो लिखाएंगे सिर्फ माथा पेची है, और उसके बाद जो बताएंगे एक दिन में पांच सवाल बताते हैं, और शुरू में जो होता है दो सवाल तीन सवाल में समय खत्म हो जाता है, ठीक है। शुरू में क्या है कि माथा पेची ज़्यादा है, बाकी उसमें टेंशन नहीं है। एक मिनट खाली देखिएगा ध्यान से, तुरंत आपसे बन जाएगा। दो चार्ज दिया बेटा, क्यू वन का मान कितना दिया बोलो तो 0.4 माइक्रोकुलम, क्यू टू का मान कितना दिया है 0.8 माइक्रोकुलम, दोनों के बीच कितना बल लग रहा है रे 0.2 न्यूटन। क्या कहता है निकालने के लिए दूरी ना, दूरी आर एन होगा, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? और देखिए ध्यान से अगर देखिएगा तो निश्चित तौर पर समझ में आ जाएगा, अन्यथा बेटा परेशानी तो खैर होगा ही ध्यान से नहीं देखने पर, ठीक है। अब यहाँ समझिएगा, सबसे पहले फिर देखिए ये माइक्रो में दिया है तो माइक्रो क्या करेंगे, रिमूव करेंगे, तो माइक्रो हटाइए। कैसे माइक्रो हटेगा, 0.4 point four into ten to the power क्या रे माइनस सिक्स कूलम, इसका क्या हो जाएगा रे 0.8 point eight into ten to the power क्या रे माइनस सिक्स कूलम, सही है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, अब एक बार और बताइएगा formula, as we know that, जैसा हम लोग जानते हैं कि एज वी नो दैट, जैसा हम लोग सभी जानते हैं क्या होता है बोलो तो फॉर्मूला एफ बराबर one by four pi epsilon naught into रे क्यू वन क्यू टू बटे क्या रे आर स्क्वायर, क्लियर है। अब एक बार देखिएगा ध्यान से, हमको आर निकालना है ना, तो आर को इधर एफ को इधर कर दीजिए, क्या हो जाएगा आर स्क्वायर बराबर one by four pi epsilon naught into Q one Q two बटे क्या रे एफ। समझ में क्या किए, इसको इधर कर दिए, इसको इधर कर दिया, इसको इधर कर दिया, कोना कोनी गुना जिसको बोलते हो, ठीक है ना। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, मान सबका याद हो गया है, इसका मान बोलो, सही है। Q1 का मान बोलो 0.4 into ten to the power minus six. Q two का मान बोलो बटे F का मान बोल, सही छा, थोड़ा सा छोटा करी दे एकरा, ठीक है ना। आर स्क्वायर बराबर क्यों गले नौ गुना दो गुना जीरो पॉइंट एट गुना दस पे पावर नौ गुना दस पे पावर माइनस छः गुना दस पर माइनस छः। आर स्क्वायर बराबर एकरा थोड़ा सा गुना कर दे, नौ दूनी अठारह, अठारह आठ चौवालीस, पढ़ना जरा, अठारह आठ चौवालीस एक सौ चौवालीस हो गलो, एक अंक के बाद दशमलव, हिना कत्ता बचलो माइनस तीन हो गया रे, माइनस सौ माइनस सौ माइनस बारह होला, अब माइनस बारह जोड़ नौ कत्ता बचलो माइनस तीन ना। अब यहाँ ध्यान दिया, अब देखें दशमलव एक उड़ा दें, दशमलव यहाँ से उड़ा दो, कितना जीरो हो जाएगा नीचे, तो आर स्क्वायर बराबर क्या हो गया एक सौ चौवालीस और गुना दस पर माइनस तीन और गुना दस पर माइनस एक। तो आर स्क्वायर बराबर कितना हो गलो जल्दी बोल, एक सौ चौवालीस गुना दस पर माइनस चार। तो आर बराबर कितना हो गलो रूट अंडर एक सौ चौवालीस और गुना दस पर माइनस चार, सही है। तो आर बराबर बरबरे चौवालीस से बारह हो गया और गुना दस पर क्या माइनस दो, ठीक है। ये किस में निकला, मीटर में निकला, मीटर में निकला ना। अगर इसी को सेंटीमीटर में लिखेंगे कितना हो जाएगा बोलो तो आर बराबर बारह सेंटीमीटर आंसर। ये भी आंसर है, ये भी आंसर है, दोनों आंसर है, ठीक है। ये मीटर में सेंटीमीटर में है, कोई दिक्कत किसी को? आए? अब आपका माथा पेची शुरू हो गया। अब यहाँ सवाल जो है तीसरा नंबर जो है ये आपका माथा पेची करेगा। हाँ बोल बेटा, बोलिए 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 बोलिए, क्या बोलना चाह रहे हैं? तीसरा से परेशानी होगा, तीसरा से परेशानी होगा। परेशानी क्या, ये कॉपी मुताबिक कम से कम डेढ़ पेज का कॉपी होगा। अरे तीसरा नंबर बेटा पूछा जा सकता है, पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव में, इसका अक्सर सवाल रहेगा। हम भी ऑब्जेक्टिव जो बांटेंगे उसमें ये सवाल मिल जाएगा, ठीक है। तो तीसरा नंबर हाँ जल्दी बांटेंगे। देखिए मेन क्या है, अभी ऑब्जेक्टिव नहीं बांटने का सबसे बड़ा कारण हो रहा है क्या कि वो प्रिंट अभी हो नहीं पा रहे, प्रिंट थोड़ा बहुत हुआ है, थोड़ा नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन आज से शुरू हो गया है प्रिंट।
प्रिंट नहीं करवा ही नहीं रहे थे, जान के नहीं करवा रहे थे ना, क्योंकि हम जानते थे कुछ बच्चा इसे घर चला गया तो उसका तो छूट जाएगा। एक ही बार मेरा आदत क्या, हम एक ही बार ऑब्जेक्टिव बांटते हैं, दोबारा नहीं बांटते हैं। अब जो बच्चे घर चले गए तो उसका तो छूट जाएगा, और हमको तो सबके बारे में सोचना है बेटा। हम वो टीचर नहीं ना बेटा जाके पटना में जाकर टॉपर को खरीद लेंगे, हमको बेटा उतना पैसा नहीं है खरीदने का। टीचर के ग्रुप में देखिए, पूछिएगा अगर कोई होंगे तो चर्चा शुरू हो गया है कि टॉपर का खरीद बिक्री चालू हो गया है। अरे किसी का नाम नहीं बेटा, मैं किसी टीचर का नाम नहीं लेता हूं, ऑल टीचर आर रिस्पेक्टेड, लेकिन खरीदने वाले टीचर नॉट रिस्पेक्टेड। चलिए सुनिए ध्यान से, देखो यहाँ, अरे ए माथा दर्द, माथा नहीं पकड़ बेटा नंदन, यहाँ देखो, देखिए 1.3 देखो, हाँ? अच्छा बी नंबर भी है, दूसरे गोले पर पहले गोले का कितना बल लगता है। अच्छा सुन, तीन गुना दो बोले छः, आके तो तेरा दो गुना तीन कर कहता हो तो छोबे नहीं होता है। बल के कह रहा है तो पहला चार्ज Q1 ये हो गया, Q2 ये हो गया, आर का मान वो निक, दिया निकाले हैं तो बल यही निकलेगा ना। तो आंसर इसका हो जाएगा दूसरे गोले पर पहले गोले के कारण कितना बल लगता है, तो आंसर हो जाएगा दूसरे गोले पर पहले गोले के कारण 0.2 न्यूटन बल लगता है। वही बल लगेगा रे, अलग अलग बल लगेगा, समझ में लाओ। चलिए देख बेटा 1.3 देख, ये पक्का लड़का, आप चारों को हम 30 सेकंड का समय दिए, 30 सेकंड में चारों अपना फटाफट प्लेस चेंज करो। 30 सेकंड का समय दिए, याद रखिएगा, और हम वहां पहुंच जाएंगे तो मार खाजिएगा एकदम। वहां नहीं, आगे आओ जल्दी। चलिए यहां ध्यान दीजिए, कहता है देख बेटा 1.3 ध्यान से सुना, बार बार हम बोल रहे हैं कि इंपॉर्टेंट है, इसका ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, ठीक है ना। नहीं नहीं, अगर कोई दिक्कत है तो हमको बता दीजिएगा, एम्बुलेंस मंगा लेंगे, ठीक है, ऐसा नहीं। देखिए क्या कहता है, बड़ी उदास है, ठीक है। जांच द्वारा सुनिश्चित कीजिए कि, सुन ध्यान से, जांच द्वारा सुनिश्चित कीजिए कि के ई स्क्वायर अब बटे G M E M P बीमाहीन है, मतलब आपको दिखाना है या डायमेंशन लेस है, बीमाहीन है, पहला नंबर। अब फिर कहता है भौतिक नियतांकों के सारणी देखकर, मतलब सबका मान देखकर इस अनुपात का मान ज्ञात कीजिए।
वो क्या बताता, अनुपात का मान ज्ञात कीजिएगा, वही बता दिया, ज्ञात कीजिएगा बता दिए। बात समझ में आया? इसमें बेटा देखिए, पहले देखिए, अब यहाँ पर सिंबल जो दिया है के ई स्क्वायर बटे G M E M P, तो के क्या है, जी क्या है, ई क्या है, एम ई क्या है, एम पी क्या है, ये चार पांच इसमें है, ये पांचों समझना है क्या, अभी तुरंत पांचों समझ में आ जाएगा। देखिए ध्यान से, एक मिनट देखिएगा, 1.3, ये बेटा थोड़ा सा बड़ा है, थोड़ा सा नहीं बहुत बड़ा है, देखिएगा 1.3, एक मिनट समझना है। 1.3 क्या कहता है, सुनिएगा ध्यान से। कहता है कि जांच द्वारा सुनिश्चित कीजिए कि के ई स्क्वायर अब बटे जी एम ई एम पी विमाहीन राशि है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले सबका अलग अलग डायमेंशन निकाल लेते हैं, फिर एक बार सबका मान पुट कर देंगे। समझ में आया? सवाल है कि के क्या होता है, समझिए। हियर ये क्वेश्चन में नहीं बता रहा है, आपको समझना है के क्या है। अब समझिए, के है बेटा यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कांस्टेंट, स्थिर विद्युत नियतांक, जिसका मान याद है, कितना मान है बोलो तो, nine into ten to the power newton metre square per coulomb square. सही है, क्लियर है ना? ये के का मान है बेटा, ठीक है। ई का मतलब हो गया इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन में कितना कूलम चार्ज होता है बताओ तो, कूलम 1.6 into ten to the power minus उन्नीस क्या रे, सही है। जी, जी का मतलब हो गया क्या, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, गुरुत्वाकर्षण नियतांक, ठीक है। जी का मान याद है सबको? बोलिए। हाँ बोल बोल, लास्ट में गड़बड़ा गई है, न्यूटन मीटर तक ठीक पहुंची है। देखिए मान है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per kilogram square, ठीक है ना। आप देखिए एम ई का मतलब हो गया मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। हाँ अर्थ नहीं बेटा, अर्थ लिखिएगा तो एम पी क्या लिखेगा, मास ऑफ किसका दीजिएगा, हाँ समझ में आया? इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन ही है। कितना होता है मास इलेक्ट्रॉन का तुम बताओ, कोई नहीं बोलेगा। सचिन खड़ा हो, और कोई नहीं बोलेगा। ऐ सुनो, एमपी का मास ऑफ प्रोटॉन बोलो। हाँ हाँ धीरे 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 धीरे।
सही है। 9.1 point one into ten to the power minus thirty one kilogram. MP का मतलब हो गया मास ऑफ प्रोटॉन 1.67 गुना दस पे पावर माइनस सत्ताईस किलोग्राम। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, एक मिनट समझिएगा। आप बेटा देखिए, एक दो तीन चार पाँच, पांचों का अलग अलग डायमेंशन हम निकाल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद सबका एक बार पुट कर देंगे, आराम से निकल जाएगा। अब सबसे पहले देखिए, नाउ डायमेंशन बीमा, सबसे पहले के का निकाल रहे हैं। के का आपको पता होगा, पहले बोलते हैं बेटा कि बहुत बड़ा है, कभी कभी ऐसा होता है कि एक दिन में एक ही सवाल बता पाते थे, ठीक है ना। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, एक मिनट समझना है बेटा, आपको हम बहुत बार ये बता चुके होंगे कि संख्या का डायमेंशन नहीं होता है, सही है ना। बचा आपके पास क्या, newton metre square by coulomb square, ठीक है ना। इसका डायमेंशन निकालिए, newton metre square by coulomb square, dimension निकालिए फटाफट जल्दी से। न्यूटन किसका मात्रक है, बोलते चलिए। फोर्स का डायमेंशन बोल बेटा, सही है। मीटर किसका है, लेंथ का। कूलम किसका मात्रक है, आ? चार्ज का। चार्ज का विमा सूत्र बताओ, टी आई का क्या रे, होल स्क्वायर, ठीक है। गौरा चुकी दीप्रियांशु, तुम बोलता नहीं है, खामोश रहता है क्या, कोई दिक्कत है क्या, खाना नहीं खाया है? हाँ बेटा खाना नहीं खाना, लेकिन बोलना जरूर है। के बराबर, चलिए इसको सॉल्व कीजिए, क्या हो जाएगा, M one L three T minus two, सही है। और नीचे कितना हो जाएगा, टी टू आई टू, सही है ना। के बराबर एक स्टेप और बोलिए कितना लिखेंगे, M one L three T minus four I minus, ये किसका निकाले, के का निकल गया। हमको टोटल का को का डायमेंशन निकालना है, आ पांच का, किस में का को निकाल लिए। अब दूसरा कौन है, ई इलेक्ट्रॉन। आप देखिए इसका इलेक्ट्रॉन का मात्रक क्या है बेटा, आ कूलम। कूलम किसका मात्रक है, ई का कितना हो जाएगा? कुलम, ठीक है ना। तो कुलम बोले तो क्या रे? टी आई, सही है। और उसके बाद क्या था रे? जी, आ? ऐसा कि इसको सेकेंड कर दीजिए, इसको फर्स्ट करते, ऐसे तो कंफ्यूज कर जाइएगा, ठीक है ना। अब देखिए तीसरा नंबर किसका निकालेंगे? कैपिटल जी का। मात्रक याद हो गया क्या है बेटा? न्यूटन किसका मात्रक है? फोर्स का बीमा सूत्र बोल जल्दी से, मीटर का बोल जल्दी, एल टू, किलोग्राम का बोल एम टू, सही है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ दो यहाँ एक, का को बचेगा? M minus one, M minus one, यहाँ दो एक कितना हो गया? एल थ्री, टी पर कितना हो जाएगा? माइनस टू। कोई दिक्कत किसी को? क्लियर यहाँ तक हो गया? यहाँ तक क्लियर है ना? M minus one L two T minus three, क्या को हम लोग डायमेंशन निकाल चुके और क्या को बचा हुआ है? चौथा नंबर क्या है? एम ई, इसका मात्रा क्या? इसका डायमेंशन क्या हो जाएगा? आ? पांचवा नंबर क्या है? एम पी, इसका मात्रा क्या? इसका डायमेंशन क्या? एम। कोई दिक्कत किसी को? पांचों का डायमेंशन निकाल लिए। देखिए ध्यान से, पहला का कितना निकाला? सही है। दूसरा का कितना निकाला? तीसरा का कितना निकाला? चौथा का कितना निकाला? पांचवा का, सबका निकाल लिए ना। अब अब देखिए, अब क्वेश्चन कहता है now, now according to question, ठीक है। क्वेश्चन क्या कहता है? के ई स्क्वायर अब बटे क्या? जी एम ई एम पी, सही है ना। अब देखिए के, के का डायमेंशन कितना निकाला, जल्दी बोलो फटाफट, बोलिए। M one L three T minus four I minus two, सही है। इलेक्ट्रॉन का कितना डायमेंशन निकाला? टी आई, तो टी आई का यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा? स्क्वायर हो जाएगा ना, सही है। अब बटे जी का कितना निकाला याद है? देखिए M minus one L three T minus two, सही है ना। एम ई का डायमेंशन बताओ, एम, एम पी का डायमेंशन बोलो, एम। कोई दिक्कत किसी को? आप देखिए इसको सॉल्व कीजिए, थोड़ा सा, थोड़ा सा सॉल्व करना है, एक बार, एक मिनट और देखिएगा सिर्फ, और करके इसको लिखना है बेटा, और करके K E square by G M E M P बराबर, इसको एक बार लिख लो एक स्टेप और, M one L three T minus four I minus two, सही है। आई इसको ब्रैकेट तोड़ेगा तो क्या हो जाएगा ये टी टू आई टू, सही है ना। और नीचे बटे, यहाँ देखा यहाँ एम वन छे, यहाँ वन, यहाँ वन, कितना बचलो एम वन न बचेगा रे, M one M one M square होला एम टू होला, और दो में एक घटे बात वन न बचता। आ यहाँ कितना बचलो L three T minus two, सही है। एक स्टेप और देखिए, सिर्फ एक स्टेप और देख बेटा, इसको याद रखना है, ये कभी कभी दे देगा ऑब्जेक्टिव में भी किसका डायमेंशन कितना होता है, समझे। क्वेश्चन दे देगा कि K E square by G M E M P का निम्नलिखित में से कौन सा डायमेंशन है, बात में है ना। अब इसको सॉल्व कीजिए, देखा यहाँ वन यहाँ वन कितना हो गलो, नहीं घटेबे नहीं रहा, एक में एक घटेबे जीरो न बचते रहा, यहाँ तीन में तीन घटेबे कितना ले रे आ एल जीरो, सही छा। यहाँ देखा बा यहाँ माइनस फोर और यहाँ टू, कितना बचलो, यहाँ देखा यहाँ माइनस टू और यहाँ टू, कितना बचलो माइनस टू, अब फिर माइनस टू नीचे से ऊपर करो प्लस टू घटेबा कितना बचलो आ जीरो, आई माइनस टू प्लस टू कितना बचलो आ जीरो, मतलब इसका क्या, क्या हो गया इसका अर्थ रे, अय, अय, नींद आ रहा है। चलिए अब यहां तक कोई दिक्कत किसी को? अब बेटा इसी में फिर कहता है इसका अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। अब देखा अब असली खेला शुरू हुआ है। अगेन पुनः अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कहता है, K E square by G M E M P, सही है ना। के का मान बोल लो, चल फटाफट जल्दी से, सही है। इलेक्ट्रॉन का मान कितना लिखे थे? स्क्वायर ना, जी का मान बोल, सही छ। एम ई का मान बोल, सही छ। एम पी का मान बोल। यहां तक कोई दिक्कत किसी को? ए बस अलग बैठता तुरंत हफियाने लगता है। देखिए यहां पर देखिए मैंने कुछ नहीं किया, के ई स्क्वायर बाई जी एम पर के का मान रख दिए, ई का मान रख दिए, जी का मान रख दिए, एम ई का मान रख दिए और एम पी का मान रख दिए। मात्रक नहीं लिखे क्योंकि मात्रक अगर लिखेंगे तो कटाने में गलती हो जाएगा, इससे मैंने सिर्फ मान लिखा। अब इसको थोड़ा सा देखिए, एक जितना शॉर्टकट मारिएगा उतना आपकी गलती की संभावनाएं बढ़ेगी, तो शॉर्टकट नहीं मारना है बेटा। इसको सॉल्व कीजिए, नौ गुना दस पे पावर नौ गुना सोलह सोलह दो सौ छप्पन, सही छ, गुना दस पर कितना माइनस अड़तीस बटे अलग अलग कर छः दशमलव छः सात गुना नौ दशमलव एक गुना एक दशमलव छः सात गुना, अब अब बोल यहाँ सबका जोड़, माइनस ग्यारह माइनस इकतीस कितना होलो माइनस बयालीस होलो न रहा। अब माइनस बयालीस माइनस सत्ताईस कितना होलो आ माइनस उनहत्तर, उनहत्तर नो रे, तीन दो पाँच एक छः सात एक आठ एक नौ, गुना में पावर जुड़ता है, ठीक है ना। और चूंकि माइनस में है तो माइनस ग्यारह जोड़ माइनस इकतीस जोड़ माइनस सत्ताईस, चिन्ह माइनस ही रह जाएगा, ठीक है। अब देख ध्यान से, के ई स्क्वायर, इसको जल्दी गुना करके बताओ कितना होगा, फटाफट गुना करेगा तब तक आप लोग। K square by G M E M P, जितना जल्दी गुना करके बताएं तो ऊपर वाला गुना कर रहे हैं। नौ छः के चौवन की चार नौ पचे पैंतालीस पाँच पचास जीरो नौ दूनी अट्ठारह पाँच तेईस गुना अट्ठा अड़तीस में नौ गले माइनस उनतीस बटे गुना कर जल्दी, नौ दूनी अठारह छोटे अड़तालीस, छो दस, एक सौ आठ, आए गुना हो गया, गुना करो जल्दी, हो गलो गुना कता लो एक सौ एक, एक सौ एक पॉइंट, चेक करो गुना एक बार जी, एक बार गुना चेक कर। K E square by G M E M P. एक मिनट और ध्यान से देखिए, देख बेटा एक मिनट देखो ध्यान से, तेईस दशमलव जीरो चार और गुना दस पर माइनस उनतीस, एकरा नीचे से ऊपर करी दें कत हो गलो दस पर प्लस उनहत्तर, अब बटे कत्ता एक सौ एक दशमलव तीन छः, सही छौ। तो K E square by G M E M P बराबर, देखिए रुकिए ना, रुकिए, अभी बर्दाश्त कीजिए ना, सब उड़ा देंगे, सब उड़ा देंगे। एक सौ एक दशमलव तीन छः, यहाँ कितना बचेगा चालीस। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको देख के लग रहा है कौन बड़ा कौन छोटा है, कौन बड़ा है, नीचे वाला बड़ा है ऊपर वाला छोटा है ना, तो एक जीरो इससे निकाल लो, एक जीरो इससे निकाल लो, तब तो बड़ा हो जाएगा। यहाँ देखें मोबाइल का काम हो गया, अब मोबाइल नहीं देखिए, मोबाइल कोई भी बच्चे बच्चा नीचे नजर करके मत देखिए। तेईस जीरो चार जीरो गुना दस पर यहाँ कितना बचेगा उनचालीस, अब बटे कत्ता एक सौ एक दशमलव तीन छः। अब एक भाग देबै की दोस्तों के ई स्क्वायर अब बटे क्या G M E M P, अब बराबर कितना हो गलो दो दशमलव दो दशमलव समथिंग आएगा, जीरो दीजिएगा तीन आएगा, टू पॉइंट तीन बार में खाएगा ना, दो बार में खाएगा ये, टू पॉइंट टू गुना दस पावर उनचालीस। अब देख बेटा यहाँ पर ध्यान सा, अब समझिए, ये ऊपर वाला जो है कूलम्ब बल है, स्थिर विद्युत बल है, और नीचे वाला जो है गुरुत्वाकर्षण बल है। इसको कोना के गुना कर दीजिएगा, इसमें ऑब्जेक्टिव आ गया। अगर कोना के गुना कर देंगे तो ऑब्जेक्टिव आ जाएगा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स जो है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स ये ग्रेविटेशनल फोर्स से लगभग दस पर उनचालीस गुना ज्यादा शक्तिशाली बल है।
ये ऑब्जेक्टिव में है। क्या ऑब्जेक्टिव में आएगा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स गुरुत्वाकर्षण बल से कितना ज्यादा शक्तिशाली बल है, तो कितना, लगभग दस पावर उनचालीस गुना। ठीक है, यही बताता है, ये जो लास्ट में दिया था ना, क्या बताता है, यही बताता है कि इसका मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स ज्यादा ताकतवर है किससे, ग्रेविटेशनल फोर्स से। समझ कितना गुना ज्यादा ताकतवर है, दस बार उनचालीस गुना। समझ में आ गया? ये ऑब्जेक्टिव याद रखिए हैं, electrostatics force comma gravitational force से दस पावर उनचालीस गुना ज्यादा शक्तिशाली बल है। याद हो गया सबको? कोई दिक्कत किसी को? देख बेटा, ये चीज याद है हमको कि क्लास में एक दिन में एक वो बताते थे, लेकिन चूंकि अब जमाना बदल गया है तो अब डिजिटल बोर्ड होने के कारण एक दिन में तीन सवाल बता दिए, और ऐसे NCERT का न्यूमेरिकल जो है होली के छुट्टी तक में समाप्त कर देंगे, ठीक है। और न्यूमेरिकल बेटा बार बार हम बोले कि न्यूमेरिकल को एनसी दुनिया का कितनों न्यूमेरिकल बना लो, NCERT छोड़ दीजिएगा तो आपको कोई फायदा नहीं होगा। NCERT नहीं बनाओगे दुनिया बहुत टीचर देखिएगा एक एक फार्मूला पे न्यूमेरिकल पचास को सौ को बताता है, NCERT नहीं बताते हैं। NCERT में देखिएगा कोई भी टीचर भागलपुर का अगर पढ़ाते होंगे, अगर ये बता दिया होगा तो हम गुलामी कर देंगे, नहीं बता सकता। रिकॉर्डिंग में बोल रहे हैं, आपके पास भी रिकॉर्डिंग जाएगा, हम रिकॉर्डिंग बोल रहे हैं, नहीं बताते हैं ये, उल, खुद उलझ जाते हैं, कहाँ से बताएंगे? वो वही बताते हैं जो वो जानते हैं। और NCERT किताब बेटा बाइबल ऑफ बुक, किताबों का ग्रंथ कहा जाता है कि आप NCERT की रीडिंग पढ़िए एक बार, कुछ समझ में नहीं आएगा। आता है समझ में? नहीं आता है। अब सुन दूसरा इंपॉर्टेंट मैसेज, कल हैं?